हेलो साथियों, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने चैनल SR JAJORIYA पर स्वागत है। हम डिस्कस कर रहे हैं एडवांस इंग्लिश स्ट्रक्चर पर कैसे हिंदी के sentence को english में कन्वर्ट किया जाता है। इसके जरिए आप स्पीकिंग कोर्स आसानी से सीख सकते हैं, डेली यूजेज sentence सीख सकते हैं। चलिए देखते हैं आज का पैटर्न क्या है। सब्जेक्ट के बाद वर्ब होगी, फिर हाउ का यूज करना है, फिर इन्फिनेटिव। इन्फिनेटिव हमें टू के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करना है, यानी यहाँ वर्ब के साथ हमें टू का यूज करना है। क्लियर है? लता कॉफी बनाना जानती है। देखिए ये एक ऐसा sentence है जिसमें किसी कार्य को जानना आना उसके बारे में बताया गया है। तो लता कॉफी बनाना जानती है, उसको आता है कि कॉफी कैसे बनाई जाती है, ये है कहने का मतलब। तो आप यहाँ लिखोगे लता नोज प्रेजेंट इंडेफिनेट का है, हाउ टू मेक कॉफी, तो हाउ का यूज करना है यहाँ पे। इसके बाद इन्फिनेटिव टू यानी और वर्ब क्या है बनाना, टू मेक कॉफी। तो Lata knows how to make coffee. Clear है? उसे अंग्रेजी बोलना आता है, यानी वो अंग्रेजी बोलना जानता है, उसको पता है कि अंग्रेजी कैसे बोलते हैं। तो he knows how to speak English. Clear? मैं कार चलाना सीख रहा हूं, वो जानना चाह रहा है, सीख रहा है, उसको पता है, तो वह कार चलाना यानी मैं कार चलाना सीख रहा हूं। तो आप लिखोगे I am learning how to drive a car. Clear है? ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस का है, तो एम के साथ वर्ब में आई एन जी आएगा, आई एम लर्निंग। क्लियर? अब आपके लिए होमवर्क है। वह नाचना जानती है, सुरेश तैरना जानता है, मैं तैरना सीख रहा हूं। इनको आप जल्दी से कन्वर्ट कीजिए english में और मुझे कमेंट्स बॉक्स में लिख करके भेज दीजिए जल्दी से कि आपने इस लेसन से क्या सीखा। video पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, मेरे साथ एंजॉय करते रहिए english. आपका अपना चैनल SR JAJORIYA. धन्यवाद।